सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वरुण गोयल। ये बेहद खास पेशकश हम आपके लिए लेकर आए हैं। कोरोना वायरस की एंट्री को लेकर भारत में हड़कंप मच गया है। कोरोना वायरस दुनिया के 70 देशों में फैल चुका है। चीन में कोरोना वायरस से करीब 3000 लोगों की मौत हो चुकी है और लगभग 90,000 लोग संक्रमित हैं। चीन के अलावा अब दक्षिण कोरिया, ईरान, इटली, अमेरिका और फ्रांस जैसे देशों में भी मौत हुई है। भारत में 28 मामलों की पुष्टि हो चुकी है। कोरोना वायरस से बचाव ही सबसे बड़ा उपाय है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वायरस से निपटने के लिए साफ सफाई का विशेष ध्यान रखने के लिए कहा है। क्या कुछ सावधानियां बरतनी हैं? आपके हर सवाल का जवाब आज हम आपको इस कार्यक्रम में देने जा रहे हैं। हमारे साथ आज स्टूडियो में जुड़े हैं बेहद खास मेहमान। हमारे साथ डॉक्टर इंदर मोहन चुग साहब हैं, डायरेक्टर हैं pulmonology Max super speciality hospital Shalimar Bagh से। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
नमस्कार।
जी सर, सबसे पहले बताइए कि अभी मैं बिल्कुल वो सवाल जानना चाहता हूं जो इस वक्त जनता के जहन में है। कॉमन फ्लू चल रहा है और ऐसे फ्लू के टाइम में जो कि जो सिम्टम बताए जाते हैं, क्या लोग समझें, कितना उन्हें डरना चाहिए या कितना सतर्क रहना चाहिए?
कोरोना वायरस जो है एक संक्रमित बीमारी है जो कि सांस के द्वारा मनुष्य से दूसरे मनुष्यों में फैलती है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है। इसके जो लक्षण हैं, फीवर, फीवर के साथ कोई भी रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जैसे खांसी या सांस फूलना, अगर ये हैं तो इससे हमें सावधानी बरतनी चाहिए। लेकिन इसमें सबसे मुख्य बात जो है वो है ट्रैवल हिस्ट्री।
हम्म।
अगर आपने पिछले चौदह दिनों में से किसी भी बाहरी देश की यात्रा की है, जैसे कि China, Hong Kong, Taiwan, Italy, Singapore, Thailand, Japan, Korea, Iran, USA आदि, जहां पर कि इन केसेस के मामले कंफर्म्ड केसेस पाए गए हैं, तो ऐसे व्यक्ति को कोरोना वायरस से संक्रमण हो सकता है। लेकिन जबकि आम कॉमन फ्लू जो है, जो कि स्वाइन फ्लू के मामले भी अभी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं, वो तो ऐसे केस में पेशेंट्स को जो है पैनिक नहीं करना चाहिए और अपना डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, ये जो हमने पहले ऐसे जो केसेस जैसे जैसे सार्स था या मर्स था या इबोला था, आ, क्या उसी की तरह का इसको इसको भी माना जाए, ये भी डेडली है वायरस?
देखिए, आपको मैं बताऊं, जो सार्स था उसके अंदर जो है मॉर्टेलिटी रेट या मृत्यु दर अराउंड टेन परसेंट थी। मर्स के अंदर जो है अराउंड वो भी इसी के आसपास थी।
हम्म।
जो H one N one swine flu है, जिसके पेशेंट्स अभी भी हमारे पास हॉस्पिटल में एडमिट हैं, उससे करीब साढ़े चार पाँच परसेंट की मॉर्टेलिटी है। इबोला वायरस में जो है मॉर्टेलिटी जो है अराउंड 25% है। तो इन तीनों को अगर देखें तो इनमें जो है मोर्टेलिटी काफ़ी ज़्यादा थी और ये जो है मृत्यु दर जो है इन तीनों बीमारियों में ज़्यादा थी, चारों में, सार्स, मर्स, इबोला और स्वाइन फ्लू।
हम्म।
जबकि जो कोरोना वायरस है उसमें जो मेनलैंड चाइना में जो है मृत्यु दर जो है आंकड़ों के हिसाब से आ रही है वो अराउंड 2.5% आ रही है।
हम्म।
और बाकी विश्व में डिपेंड करता है कि उस देश में वहाँ हेल्थ फैसिलिटीज़ कैसी हैं, हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ कैसी हैं, लोगों का उपचार कैसा हो रहा है, वो अराउंड 1% से लेके 4% के बीच में है।
हम्म।
तो आमतौर से इसमें मृत्यु दर जो है 2 से 2.5% के बीच में है। तो ये बाकी सभी बीमारियों से सार्स, मर्स, इबोला वायरस और स्वाइन फ्लू से काफ़ी कम है। तो इसलिए इसके लिए लोगों को पैनिक नहीं करना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। हाँ, इसके अंदर जो है कोरोना वायरस में हमें प्रिकॉशन लेने चाहिए, ध्यान रखना चाहिए और इसका बचाव ज़रूर करना चाहिए।
जी सर, ध्यान क्या रखें सबसे पहले तो आप ये समझाइए हमें, आ, इसके मतलब क्या परहेज क्या कुछ हो सकता है?
देखिए, इसके अंदर जो है परहेज ही इलाज से बेहतर है।
हम्म।
Prevention is better than cure, क्योंकि इसके लिए कोई भी अभी तक ऐसी एंटीवायरल दवाई या वैक्सीन अवेलेबल नहीं है।
हम्म। हम्म।
खाली हम रोगी का जो है सिम्टोमेटिक इलाज करते हैं।
हम्म।
तो इसमें सबसे मुख्य चीज़ जो है ये एक रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है जो ह्यूमन से ह्यूमंस के थ्रू ट्रांसमिट होती है। तो सबसे पहले हमें जो है कफ एटिकेट्स या रेस्पिरेटरी हाइजीन जिसको कि कहते हैं, हमें अपनी सावधानियां बरतनी चाहिए। जैसे कि हम एक दूसरे के ऊपर छींके ना, एक दूसरे के ऊपर खांसे ना।
हम्म।
अगर हमें खांसी आई है तो हम जो है अपना रुमाल का इस्तेमाल करें या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें, और अगर छींक आई है तो उसके लिए भी रुमाल या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। अगर रुमाल या टिश्यू पेपर हमारे पास नहीं है तो इस प्रकार से हम <coughs> हाथों से या एल्बो डाउन <coughs> इस प्रकार से पोजीशन कर सकते हैं, ताकि दूसरे व्यक्ति के ऊपर ये कीटाणु या इसके जो ड्रॉपलेट्स हैं खांसी के वो ना फैलें।
हम्म। हम्म।
इसके बाद जो नेक्स्ट प्रिकॉशन है मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वो है सेफ डिस्टेंस मेंटेन करें और लोगों से जो है कम से कम 1.5 से 2 मीटर की दूरी बनाए रखें। इसको सोशल डिस्टेंस भी कहते हैं। थर्ड जो पॉइंट है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि अपनी जगह पे हैंड हाइजीन का ध्यान रखें।
हम्म।
आप जो है हमारे हिंदू धर्म में या भारतीय सभ्यता में जो है नमस्कार पद्धति जो है सबसे बेहतर है। हैंडशेक या किश जो इस तरह के ग्रीट करने के जो हैं तरीके जो बाहरी देशों में प्रचलित हैं वो ना करें। इससे आप दूसरे व्यक्ति के कांटेक्ट में नहीं आएंगे और आपको संक्रमण की संभावना जो है बहुत कम रहेगी। तो नमस्कार पद्धति, नो हैंडशेक, नो किसिंग, इसको फॉलो करें और सोशल डिस्टेंस का मेंटेन करें। इसके बाद अगर आप किसी ऐसी जगह पे आपने हाथ लगाया जहाँ की व्यक्ति जो अवेलेबल हैं, जैसे टेबल है, चेयर है, हैंडल्स हैं, लिफ्ट्स हैं, तो आप जो है कम से कम अच्छी तरह से साबुन से हाथों को धोएं।
जी।
हैंड हाइजीन जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस बीमारी के लिए। और अपने घर में जो है छोटे बच्चों को, बुज़ुर्गों को और बाकी लोगों को, जो आपका स्टाफ है, सभी लोगों को ये चीज़ बताएं, क्योंकि अगर हम सभी लोग परहेज़ करेंगे, हैंड हाइजीन का इस्तेमाल करेंगे, खांसी और छींकना जो है वो एक दूसरे के ऊपर नहीं करेंगे, रेस्पिरेटरी हाइजीन और कफ एटिकेट्स को फॉलो करेंगे, टिश्यू पेपर या रुमाल का इस्तेमाल करेंगे और साथ में जो है हाथों को हम साबुन से धोएंगे या कोई और अल्कोहल बेस्ड आपके पास हैंड सैनिटाइज़र है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इससे संक्रमण की भावना जो है संभावना काफ़ी कम हो जाएगी।
सैनिटाइज़र, जी सर, एक सवाल मैं और, क्योंकि आपने बड़ी अच्छी बात बताई है कि नमस्ते जो है वो सबसे बेहतर है फिलहाल। मान लीजिए इस वक्त जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके घर में किसी को कफ है, कोल्ड है, रनिंग नोज है, क्या उन्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए?
देखिए, इस समय जो है आपको मैंने ही बताया कोरोना वायरस में सबसे पहले जो है सस्पेक्ट केस या प्रोबेबल या कंफर्म्ड केसेस होते हैं।
हम्म।
इनमें जो है सस्पेक्ट या प्रोबेबल केसेस वो हैं जिनमें कि व्यक्ति को बुखार है और बुखार के साथ जो है सांस का कोई लक्षण है, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है खांसी और सांस फूलना है।
हम्म।
Fever with cough and breathlessness, these are the most important symptoms. ऐसा कोई व्यक्ति है और उसके साथ जो है आपकी ट्रैवल हिस्ट्री पॉजिटिव है, पिछले चौदह दिन के अंदर आपने ऐसे किसी देश की यात्रा करी है या ऐसे किसी व्यक्ति के संपर्क में आए हैं जिसने इस देश की यात्रा करी है, जो कि China, Hong Kong, Japan, Italy, South Korea, Taiwan, Thailand, Singapore, Iran, USA, अगर इन देशों की कोई आपने यात्रा करी है और ऐसे व्यक्ति के संपर्क में है तो आपको इलाज के लिए जाना चाहिए।
संपर्क में
नहीं तो जो है आमतौर पे जो है बुखार है, खांसी बलगम है, ज़ुकाम है, ये साधारण फ्लू या स्वाइन फ्लू हो सकता है, जिसके लिए कि इलाज अवेलेबल है और इसके लिए आपको ज़रूर नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में या डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए।
सर।
लेकिन इसके अंदर फिर भी आपको बार-बार यही कह रहे हैं कि इसमें आप पैनिक ना करें, घबराएं ना।
हम्म सर एक एक सवाल और कि आ, जब हम ये बात करते हैं भारत जैसे देश में जहाँ इतनी आबादी है कि भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से बचना चाहिए, अब जो लोग मेट्रो में, ट्रेन में, बस में सफ़र कर रहे हैं उनके पास विकल्प क्या है, वो क्या कर सकते हैं?
देखिए, अगर आप मेट्रो में, बस में या किसी मॉल में जाते हैं या पिक्चर देखते हैं तो ये तो आपको करना पड़ेगा, बट अगर आप जो है असेंशियल ट्रैवल जो है, जो कि ज़रूरी चीज़ है, जैसे कि आपको काम पे जाना है, यात्रा करनी है, तो आपको ड्यूटी पे जाना ही होगा। तो इसके अंदर जो है आप ये प्रिकॉशन ले सकते हैं कि स्वयं के लिए मास्क इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी साधारण मास्क जो है वो यूज़ कर सकते हैं, या अगर मास्क नहीं है तो आप अपना रुमाल या कोई पतला कपड़ा भी बांध सकते हैं और इनको जो है बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं रुमाल वगैरह को धोने के बाद, या मास्क ले लें, वो डिस्पोजेबल होते हैं, उसको प्रॉपरली डिस्पोज कर दें। यात्रा के बाद जो है अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा खांसी है या बुखार है या इस तरह के लक्षण है तो उनको आप जो है मास्क प्रोवाइड कर सकते हैं या उनको बोलें कि वो मास्क का इस्तेमाल करें, जिससे कि छींक और खांसी से जो है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो है औरों को ना फैले। और मेट्रो और बस में यात्रा करने के बाद जो है आप अपने काम पे जाने से पहले जो है ज़रूर या काम पर की जगह पर पहुंच के हैंड हाइजीन या हाथ ज़रूर धोएं, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है।
जी जी डॉक्टर साहब, एक चीज़ और हमें जाननी है कि ये जिस तरह से ये जो वायरस है ये लंग्स को अफेक्ट करता है, तो ऐसे में क्या बच्चों और बुजुर्गों के लिए ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है?
जी, आपको पता है बच्चे और बुज़ुर्ग जो होते हैं उनकी इम्यूनिटी या शारीरिक क्षमता जो होती है वो कम होती है, तो ऐसे में हमें बच्चों और बुज़ुर्गों की ओर जो है ख़ास ध्यान देना चाहिए। अगर बच्चे और बुज़ुर्ग को खांसी, बुखार या सांस फूलता है और साथ में ज़ुकाम है तो उनको अवश्य तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं और ऐसे में कोई कोताही ना बरतें और इसको डिले ना करें, अपने आप सेल्फ मेडिकेशन ना करें।
हम्म।
साथ में अगर किसी को बॉडी डाउन है, जैसे किसी को डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, किडनी डिजीज़ है या कोई लिवर डिजीज़ है, हार्ट डिजीज़ है या इम्यूनिटी डाउन है या कोई पेशेंट किसी को कैंसर की तकलीफ़ है या वो कीमोथेरेपी पे है या ज़्यादा स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करता है, तो इन सारी चीज़ों से हमारी जो है इम्यूनिटी या बॉडी की जो क्षमता है वो कम हो जाती है। तो ऐसे लोगों में अगर फ्लू भी होता है, कॉमन फ्लू भी होता है, तो वो ज़्यादा गंभीर रूप धारण कर लेता है।
हम्म।
तो मेरी आपसे गुजारिश है कि जब भी किसी बच्चे को या बुज़ुर्ग को इस प्रकार के लक्षण हो जिसमें सस्पेक्टेड फ्लू या स्वाइन फ्लू हो सकता है, उनको तुरंत आप डॉक्टर के पास ले जाएं या नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पे ले जाएं।
जी डॉक्टर साहब, एक सवाल हमारे पास आया है, ये ऐसा सवाल है जो आपसे हर पेशेंट पूछता होगा आ, कि अगर इस तरह का जो ये माहौल है, क्या खाएं क्या ना खाएं?
जी, इसके अंदर जो है सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट तो चीज़ है जो कि हर बीमारी से हमें लड़ने की क्षमता देती है, वो है हम अपना नॉर्मल न्यूट्रिशनल बैलेंस डाइट खाएं। इसके अंदर जो है आम खाना जो है साधारण वो खाना चाहिए और ज़्यादा तली हुई चीज़ें, मसालेदार चीज़ें ना लें, जिससे कि हमें जो है बाज़ार की फूड पॉइजनिंग हो। नॉर्मल फल सब्जियां और दूध और ऐसी चीज़ें लें जिससे कि आपकी बॉडी की प्रतिशोधक क्षमता बढ़े या इम्यूनिटी बढ़े। तो कई चीज़ें जो हैं, जो भी आपको पसंद हो, जो आपको सूट करती हो, उसके हिसाब से आप अपना खाना ले सकते हैं। जहाँ तक हो सके बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगहों पे या ऐसी जगहों पे जहाँ खाना जहाँ ज़्यादा रश है या पूरी सफाई नहीं है, वहाँ पे खाना खाने से आप बचें।
जी डॉक्टर साहब, एक चीज़ हम अभी जो क्योंकि डब्ल्यू एच ओ से या जगह जगह से जानकारी मिल रही है कि ये जिस तरह का वायरस है, अगर ये ज़मीन पर है 8-9 दिन तक ये ज़िंदा रहता है, ऐसे में हाइजीन की बात आपने की है, तो अपनी हाइजीन के साथ जो घर है या जो ऑफिस है उसकी हाइजीन भी बरकरार रखनी होगी।
बिल्कुल, आप जितना जगह को साफ़ रखेंगे उतनी बीमारियाँ कम होंगी। जैसा कि आपको पता ही है, हमारे प्रधानमंत्री जी जो हैं उन्होंने स्वस्थ भारत अभियान चलाया था और इस अभियान को जो है एक नेता जो है हमारे तक पहुंचा सकते हैं, एक मुहिम बना सकते हैं।
हम्म।
लेकिन इसके लिए जो है सभी को जो है ध्यान रखना है। आप अपने घर में जितना साफ़ सफाई रखेंगे बीमारियां उतनी कम होंगी। गीला पोछा लगाएं, हो सकता है कोई डिसइनफेक्टेंट हो वो इस्तेमाल करें और डस्टिंग करें और चीज़ों को अच्छे से पोंछें। साथ में जो भी घर पे आपके काम करने आते हैं, सर्वेंट वगैरह या हेल्पर जो आते हैं, उनको भी आप जो है हाइजीन की या साफ़ रहने की शिक्षा दें या उन्हें उसके बारे में जागरूक करें और हाथ धोने के लिए उनको ज़रूर बताएं कि कहीं भी काम किया या किसी चीज़ को टच किया या कहीं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आए या भीड़ भाड़ वाली जगह से आप आए हैं तो खाना खाने से पहले जो है अवश्य जो है आप साबुन से हाथ धोएं। और अगर ऐसी जगह पे जहाँ की पानी अवेलेबल नहीं है तो वहाँ पे alcohol based sanitizer, hand sanitizer आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद अपने बर्तनों को भी जो है डिटर्जेंट के साथ साफ़ पानी से धोएं। तो इस तरह की अगर हम साफ़ सफाई अपने आसपास रखेंगे, अपने माहौल में रखेंगे, अपने वर्क प्लेस में रखेंगे, जहाँ रहते हैं हम वहाँ रखेंगे, स्कूल्स में रखेंगे, कॉलेजेस में रखेंगे, ऑफिसेज में रखेंगे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर साफ़ सफाई रखेंगे, इधर उधर थूके ना, तो इधर उधर कूड़ा ना फैलाएं, ये चीज़ से तो बीमारियां अवश्य ही कम होती हैं।
जी डॉक्टर साहब, क्योंकि एक कुछ पेरेंट्स की परेशानी है, क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम है, हर बच्चा पेपर देने जा रहा है, छोटा बच्चा हो या बड़ा बच्चा हो, ऐसे में वो घर बैठा नहीं सकते हैं और स्कूल भेजना ही पड़ रहा है, उनके अंदर थोड़ा सा पैनिक है, उन्हें क्या एडवाइस करना चाहेंगे आप?
देखें, अगर आपके बच्चे को स्कूल में जाना है तो उसे स्कूल अवश्य भेजें। इसमें घर में छुप के या दुबक कर रहने की ज़रूरत नहीं है। अपना जो नॉर्मल काम है, नॉर्मल रूटीन है, वो आप फॉलो कीजिए और बच्चों को जो है जागरूक करें कि खाना खाने से पहले स्कूल में अगर पानी की व्यवस्था है तो आप जो है हाथ धो लें पानी से, साबुन से। कई बार स्कूलों में पानी की व्यवस्था नहीं होती तो हैंड सैनिटाइज़र उनको आप दे दें, अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र दे दें, जिससे कि वो खाना खाने से पहले और खाने के बाद जो है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरा जो है, बच्चों को रुमाल अवश्य दें या डिस्पोजेबल टिश्यू पेपर दें। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप बच्चों को बताएं कि खांसी करते हुए या छींकते हुए आप जो है टिश्यू पेपर या इस रुमाल का इस्तेमाल करें। <coughs> तो इस प्रकार से हाथ रख के भी आप कर सकते हैं या एल्बो डाउन <coughs> इस प्रकार से छींक रहे हैं तो इस प्रकार से छींकें, और कभी भी एक दूसरे के ऊपर जो है छींकें या डायरेक्ट खांसे नहीं, जिससे कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन वो हवा में ना आए। दूसरा जो है आपको बताया है कि अगर बच्चे को अगर खांसी ज़ुकाम है या सांस फूल रहा है तो उसको चार से पाँच दिन की छुट्टी करवा दें और डॉक्टर के पास अवश्य ले जाएं, क्योंकि बच्चे जो हैं वो सेंसिटिव होते हैं, वीक होते हैं और उनकी आयु कम होने के कारण उनकी शारीरिक रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है, बॉडी की इम्यूनिटी जो है वो कम होती है। और बच्चे को अगर हो सके तो डॉक्टर को दिखाने के बाद या स्वास्थ्य केंद्र पे ले जाने के बाद तीन चार दिन या पाँच दिन की स्कूल से छुट्टी करा दें जितनी की आवश्यक हो।
जी डॉक्टर साहब, एक चीज़ और, क्योंकि, क्योंकि अगर हम लोगों को अवेयर ही कर रहे हैं तो ये भी बताएं कि अगर किसी को मान लीजिए हो भी जाता है तो उसके ठीक होने के चांसेस भी हैं, इतना डरने की जरूरत नहीं है।
देखिए, जो मैंने अभी बताया था आपको, मेनलैंड चाइना में जो है मोर्टेलिटी जो है अराउंड 2.5% है, जबकि जो है बाकी जगह पर जो है अराउंड वन परसेंट से लेके फोर परसेंट तक है।
हम्म।
तो इसमें जो है ये मृत्यु दर जो है बाकी सभी बीमारियों से, जैसे कि डायबिटीज़ है, हार्ट डिजीज़ है, कैंसर है, या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स हैं, या सुसाइड है, या ट्यूबरक्लोसिस है, या और जो इन्फेक्शियस डिजीज़ है, उनसे ये बहुत ही ज़्यादा कम है। और इससे पहले जो सार्स वायरस, मर्स, इबोला और स्वाइन फ्लू आए थे, उनमें मॉर्टेलिटी बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए जो है इसमें घबराए ना, और इसकी जो है मॉर्टेलिटी बहुत कम है और हमारे देश में स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध हैं। और आप जो है अगर किसी रोगी को ये टेस्ट पॉजिटिव आता है तो भारत सरकार द्वारा समुचित प्रबंध किए गए हैं और आप उस रोगी को निर्धारित हॉस्पिटल में एडमिट करवा सकते हैं या वहाँ पर दिखा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो आए, आपने विस्तार से जानकारी दी और इस विषय को बहुत तरीके से आम जनता की भाषा में समझाया। आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर इंद्र मोहन चुग साहब, director pulmonology Max super speciality hospital, जिन्होंने बताया कि सावधानी, परहेज और सतर्कता ही बचाव है और इस बचाव से कोरोना वायरस से हम लड़ सकते हैं। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।